हेलो बच्चों, I am Nidhi miss. आज का हमारा वीडियो है सब्जेक्ट म्यूज़िक क्लास एट के लिए। अप्रैल में हम जानेंगे कि हमें क्या पढ़ना है। आपको पढ़ना है Raag Bhairavi का परिचय, आरोह अवरोह एवं बिहाग का परिचय। यह आपका अप्रैल का सिलेबस है। आपको इन रागों के बारे में जानना है। आइए जानते हैं। क्लास एट के बच्चे अपनी कॉपी में इसे नोट कर लेंगे। Raag Bhairavi का परिचय तथा आरोह अवरोह। Raag Bhairavi अपने ही थाट से उत्पन्न माना गया है, अर्थात भैरवी थाट से ही इसका जन्म हुआ है। इस राग में सभी स्वर शुद्ध लगते हुए चार ऐसे स्वर हैं जो कोमल लगते हैं, जैसे रे, ग, ध, नी तथा नी। कोमल स्वर का साइन चिन्ह मतलब इस तरह का होता है। स्वर के नीचे परी हुई यानी लेटी हुई रेखा, जिसे हम कोमल स्वर के नाम से जानते हैं। इस राग का वादी स्वर म तथा संवादी स्वर सा है। इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण मानी जाती है। इसका अर्थ है इस राग के आरोह अवरोह में सात सात स्वर का प्रयोग किया जाता है। भैरवी राग अति लोकप्रिय राग है। यह राग गंभीर प्रकृति का राग होता है और इसमें छोटा ख्याल, तराना, टप्पा, ठुमरी गाए गाते बजाते हैं। फिल्मी संगीत में भी इस राग को अधिकतर गाते हैं। इस राग को प्रातःकाल के समय चार बजे से सात बजे तक गाया बजाया जाता है।
इस राग का आरोह अवरोह इस प्रकार है। सा, रे, ग, म, प, ध, नी, सा। अवरोह सा, नी, ध, प, म, ग, रे, सा। पहले ही बताया बताया गया है इसमें कि इसमें सातों स्वर का प्रयोग हुआ है। सा से नी तक सात स्वर हैं आरोह में, और सा से नी से सा तक है सात स्वर। इस स्वर को पहचानने के लिए इसमें चार स्वर कोमल लगाए गए हैं, जिसमें है कोमल रे, कोमल ग, कोमल ध, कोमल नी। जिस प्रकार आरोह में गाते हैं, ठीक उसी प्रकार अवरोह में भी हम स्वर को उसी प्रकार गाएंगे। इस राग में लिखा है कि वादी स्वर म है, अर्थात जिस स्वर पे हम ज़्यादा देर ठहरते हैं, जिस पे ठहराव होता है, उस स्वर को वादी स्वर कहा जाता है। वादी स्वर को राजा की भी संज्ञा दी गई है तथा संवादी स्वर सा को कहा गया है। म का इस राग में ज़्यादा काम होगा, उसके बाद म के बाद सा का म से थोड़ा कम होगा, तो म वादी हो जाएगा, सा संवादी हो जाएगा। बाकी जो स्वर बचे हुए हैं वो अनुवादी स्वर कहे जाते हैं। इस राग की प्रकृति जो है वो गंभीर है गाने में। इस राग में गायन शैली में छोटा ख्याल, तराना, टप्पा, ठुमरी गाते बजाते हैं। इस राग में बहुत सारे फिल्मी गीत भी गाए बजाए गए हैं। इस राग को हम लोग प्रातःकाल यानी सुबह के चार बजे से लेकर सात बजे तक के अंदर गाते हैं, ताकि इस राग का प्रभाव दिख पाए। बजाने के दरमियान हम इसे कभी भी रियाज अथवा प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन जब आप राग सीख चुके हैं तो उसे इस समय गाने पर अधिक प्रभावशाली होता है। एट के जितने भी बच्चे हैं वे Raag Bhairavi का परिचय और उसका आरोह अवरोह अपनी कॉपी में लिख लेंगे। और इसे याद करेंगे।